हाय एवरीवन, आप सभी लोगों का चैनल में स्वागत है। आज हम मैराथन सीरीज़ की थर्ड सीरीज़ को स्टार्ट कर रहे हैं। इसमें विलियम वर्ड्सवर्थ का ही कंटिन्यूएशन पार्ट है। So let we will finish it by today. तो पहला क्वेश्चन है आपका, जो बहुत बच्चों का डाउट भी है, let us begin with that. The solitary reaper is a, solitary reaper जो विलियम वर्ड्सवर्थ जी का वर्क है, ये कब आया था ये भी आपको याद होना चाहिए। ये आया था 1807 में। आप लिखते जाइए साथ साथ, जब भी आप मेरा ये चैनल देख रहे हैं, वीडियो देख रहे हैं, तो साथ साथ तैयारी कीजिए। तो सॉलिटरी रीपर कब आई थी? 1807 में आई थी वर्ड्सवर्थ जी के द्वारा। ये एक बैलेड है। कंफ्यूज ये होता है कि कई जगह पर लिरिकल बैलेड, लिरिकल बैलेड दिया जाता है, but actually it is a ballad जो एक्सप्रेस कर रही है ब्यूटी ऑफ म्यूज़िक, मतलब संगीत की सुंदरता को। That a young maiden, जो एक यंग मेडन है, काम करने वाली है, रीप कर रही है, जो घास काटती है, वो गाना गा रही है अपने आप, तो उस चीज़ को बताया गया है। Is that clear? अब बैलेड एक्चुअली होता क्या है? बैलेड एक सिंपल नरेटिव स्टाइल है स्टोरी बताने का, या आप कह सकते हो सॉन्ग बताने का भी, तो उसको बैलेड कहा जाता है। Is that clear? बात और आप जानते ही हैं क्या होता है। लिरिक में कंफ्यूजन है तो लिरिक एक ब्रीफ सब्जेक्टिव पोएम होती है जो पोइट की पर्सनल थॉट और फीलिंग को बताता है, उसकी पर्सनल, तो वो लिरिक हो गया। तो इसलिए कभी भी कंफ्यूज मत होना बैलेड, लिरिकल बैलेड में। यहाँ पर ये सिर्फ और सिर्फ एक बैलेड है जो एक सिंपल नरेटिव वर्स टेलिंग स्टोरी है, या आप कह सकते हो सॉन्ग है। तो अब आप भूलेंगे नहीं, what is solitary reaper, it is a ballad. Next question आता है, lyrical ballads was written by Coleridge and, ये आपको पता है कॉलरिज ने किसके साथ मिलकर लिरिकल बैलेड्स लिखी थी? विलियम वर्ड्सवर्थ। ये मैंने एक्सप्लेन किया हुआ है, आप जिनको अगर ये समझ में ना आ रहा हो तो वो मेरा ये सेकेंड मैराथन सीरीज़ को देख सकते हैं, वहाँ से आपको एक्सप्लेन किया है, वो समझ सकते हैं आप। नेक्स्ट क्वेश्चन है third question, Wordsworth composed some of his finest poems during the years. Finest मतलब बहुत अच्छी पोएम है उन्होंने बनाई, तो उन्होंने ये कौन से पीरियड में बनाई? एक्चुअली ये क्वेश्चन मुझे लगता है रिपीट भी हुआ है, बट आपको याद होना चाहिए, this is your 1798 से 1799। तो 17 एक्चुअली क्वेश्चन क्या था, लास्ट प्रीवियस वाले क्वेश्चन पेपर में क्वेश्चन कुछ दूसरा था, मतलब सेवनटीन, 1798 लास्ट में दिया था। यहाँ शुरुआत दे दी है जैसे 1798 से और 99 तक, 1799। तो अब शुरुआत मतलब पीरियड तो यही था 1798, तो आपको और तो कोई ऑप्शन दिख नहीं रहा, तो इसीलिए आप कौन सा टिक करेंगे, 1798 से 1799 तक का। इस पीरियड में उन्होंने बहुत ही रिफाइंड, जैसे कहते हैं बहुत ही अच्छी पोएम्स को, जो कि लिरिकल बैलेड थी, उसको क्या किया था इन्होंने, लिखा था। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, let's see fourth question.
Wordsworth's poem mostly deals with, अगर हम बात करें वर्ड्सवर्थ मतलब विलियम वर्ड्सवर्थ जी की जो पोयमें हैं वो ज़्यादातर किसको दर्शाती हैं? आपको क्या लगता है उनको पढ़ने से आपको कैसा फील होता है? तो अगर देखा जाए तो अगर हम उनकी पोयमों को पढ़ते हैं तो हमें ये लगता है कि भाई उनकी पोयमें बड़ी ही हम्बल हैं। हम्बल का मतलब आप जानते हैं विनम्र हैं, ठीक है, विनम्र जिसे कहते हैं। उनको जब भी आप पढ़ेंगे तो आपको लगेगा अरे they are very, मतलब बहुत ही विनम्र तरीके से इनकी पोयमों को बताया गया है। और साथ ही साथ अगर देखा जाए तो बिल्कुल ग्राम के असभ्य अनसिविलाइज्ड देहाती रूप में भी दिखाया गया है। तो हम रस्टिक लाइफ को जो बोलते हैं हम देहाती बोलते हैं, तो इसीलिए इसका आंसर आएगा हम्बल एंड रस्टिक। रस्टिक का मतलब होता है देहाती, विलेजर, ठीक है, जो गाँव में रहने वाले हैं। अब एक्चुअली ये तो होता नहीं है कि जो गाँव में रहने वाले हैं वो असभ्य हैं, लेकिन गाँव मतलब the one who are not in literate, उस सेंस में उन्होंने गाँव को असभ्य बोल दिया है, इम्पोलाइट बोल दिया है, रूड बोल दिया है, ठीक है, तो ये इसका मतलब है। तो अगर हम जब भी वर्ड्सवर्थ जी की पोयम पढ़ते हैं तो हमारे दिमाग में एकदम एक तो हम्बल, हम्बल मतलब बिल्कुल विनम्रता, और एकदम देहात वाला हिस्सा आता है, अरे विलेज की ये बात है, क्योंकि आपको अक्सर पेस्टोरल फील्ड में और पेस्टोरल टाइप का दिखाई देता है। Moving on to the next question, question number five, Wordsworth before his death resided at, मतलब वर्ड्स, विलियम वर्ड्सवर्थ की जब डेथ हुई थी उससे पहले वो कहाँ रह रहे थे? तो वर्ड्सवर्थ जी वापस आ जाते हैं, मूव टू रिडल माउंट, अपनी फैमिली के साथ रिडल माउंट आ जाते हैं और आते हैं अपनी फैमिली के साथ 1813 में। ये याद रखिएगा 1813 में वो रिडल माउंट आ जाते हैं, मूव कर जाते हैं। तो तब तक रहते हैं जब तक कि उनकी मृत्यु नहीं होती। तो कहाँ रहते हैं वो मृत्यु से पहले? वो रहते हैं रिडल माउंट। कहाँ, कब आए थे वो? 1813 में आए थे अपने परिवार के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number six, let's have a look. William Wordsworth Tintern Abbey is, अगर हम बात करें तो जो विलियम वर्ड्सवर्थ जी का जो टिंटर्न एबी जो वर्क है वो एक्चुअली क्या है? तो वो एक हम अगर हम बात करें तो वो एलिमेंट है किसका? Ode as well as dramatic lyric. उसमें ओड भी है और ड्रामेटिक लिरिक भी है, ठीक है। तो यहाँ ओड और ओड वाला वर्ड तो दिया नहीं है, तो हमको सिर्फ ड्रामेटिक दिया है। तो ओड है एक तरीके से प्रार्थना है, एज वेल एज इसमें ड्रामेटिक लिरिक है। तो आपका आंसर क्या बनना चाहिए? It is a dramatic lyric.
Okay, next move on to the question number seven. Seventh question है, in 1805 Wordsworth which poem was written. अब आपको याद होना चाहिए कि 1805 में विलियम वर्ड्सवर्थ जी की कौन सी पोयम आई थी, तो वो आई थी, आपको याद होगा, द प्रिल्यूड आई थी। Which one was that? The Prelude. कब आई थी? 1805 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, देखिए कुछ क्वेश्चन ऐसे हैं जो एग्जाम में एज it is ही पूछे जाते हैं, तो आपको रटना नहीं है, बस याद कर लो। 1805 में आई थी द प्रिल्यूड। द प्रिल्यूड, ठीक है, the Prelude by Wordsworth was a part of a vast work, बहुत बड़ा वर्क था, which was to be called as, उसको क्या कहा गया था उस वास्ट वर्क को? आपको याद होगा इन्होंने एपिक ही कह दिया था इसको कि बहुत बड़ा वर्क था ये, तो उसको इन्होंने कहा था the reckless. क्या कहा था? रेकलेस। तो हम अगर बोलें तो ये जो प्रिल्यूड है ये वास्ट वर्क प्लान किया गया था एज अ रेकलेस, लेकिन एक्चुअली होता क्या है, ये रेकलेस अधूरा रह जाता है क्योंकि इनकी मृत्यु हो जाती है, तो ये पूरा नहीं हो पाता है। नेक्स्ट प्रश्न है आपका question number ninth. Let's have a look. A violet by a mossy stone. वो ये थोड़ा लाइन है, ये पूछी गई है कि ये लाइन कहाँ किसकी है या कौन सी पोयम से पूछी गई है। तो वो कहते हैं a violet by a mossy, ठीक है, violet by a mossy stone. Mossy का मतलब समझ लीजिए दलदल पत्थर को कहते हैं हम मोजी। तो आप लिख लीजिए अगर आपको मालूम नहीं है, मोजी का मतलब होता है दलदल। दलदल में जो पत्थर पड़ा है वो कैसा है, वॉयलेट कलर का दिख रहा है, ठीक है। Half hidden from the eye, ऐसा लगता है आधा तो ये हमारी आंखों से दिख ही नहीं रहा है, ठीक है, आधा दिख रहा है आधा नहीं दिख रहा है। तो वो ये पूछते हैं कि ये जो लाइन है, ये जो कोट है, ये कौन सी पोयम की है। तो अगर आपको याद हो, आपने पढ़ी है लूसी पोयम, तो लूसी पोयम में बताया गया है she dwelt among the untrodden ways, मतलब अनट्रोडन का मतलब होता है बड़े ही दुख दर्द में, मतलब बुरी गरीबी में, अनट्रोडन कहते हैं ना बहुत ही गरीबी के दिन। तो वही कहते हैं कि उन्होंने अपना she dwelt मतलब वो रहती थी बिल्कुल दर्द भरी, मतलब गरीबी में रहती थी। तो वहाँ लूसी, लूसी की बात कही गई है, तो इसलिए ये जो वर्क है ये कहाँ से लिया है, अगर बात की जाए तो ये लिया गया है आपका the Lucy से। ये जो वर्क है that is Lucy poems. तो आपका ऑप्शन नंबर बी बन के आ जाता है। Is that clear? I hope this is clear to everyone. Let's have a look. तो ये वॉयल, ये वॉयलेट वाला तो आपको समझ में आ गया ना कि मोजी दलदल में half hidden from the eye, ये ली गई है लूसी पोएम से, जिसमें कि उसने बताया है कि भाई ये जो लूसी है ये बहुत ही गरीबी में, जो मतलब दिखता बाहर है, मतलब गरीबी में रह रही है। Is that clear? तो नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है जिसको मतलब जिसका कोई नहीं है, उस, उस सेंस में उन्होंने कहा था। नेक्स्ट है आपका, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका टेंथ क्वेश्चन। एक्चुअली मेरा थोड़ा गला बैठा है तो हो सकता है आपको मेरी आवाज़ ब्रेक लग रही हो, बट ट्राई टू अंडरस्टैंड। मैं कोशिश तो पूरी कर रही हूँ कि मैं एक एक शब्द को क्लियरली प्रोनाउंस कर सकूँ, but somehow if my throat will be not feeling well, so it could create a problem to you while understanding the sentence. So please make it clear कि आपको मैं कोशिश पूरी कर रही हूँ कि आपको हर एक शब्द को मैं क्लियरली बोल पाऊँ। अगर ऐसा लगे तो प्लीज़ माफ़ कीजिएगा। I am working on my throat. Let's have a look. Question number tenth. Tenth है, which of these travel poems belong to William Wordsworth? Will travel तो आप जानते ही ना, घूमने मतलब वो जब ट्रैवल करते थे तो कौन सी पोयम विलियम वर्ड्सवर्थ सी को बिलोंग करती हैं, तो कौन सी पोयम थी? तो that was your descriptive sketches. ये जो डिस्क्रिप्टिव स्केचेस हैं, ये जब वो घूमा फिरी करते थे, ट्रैवल करते थे, तो ये पोयम विलियम वर्ड्सवर्थ जी की है। ठीक है, ट्रैवल पोयम्स है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ। तो क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ को हम देख लेते हैं। Emotion recollected in tranquillity, the profound philosophy of Wordsworth was rejected by. Emotion तो आप जानते ही हैं, भावना। रिकलेक्टेड मतलब है कि किसी चीज़ को एकत्रित करना। इन ट्रैंक्विलिटी, ट्रैंक्विलिटी का मतलब होता है शांति। लिख लीजिए, देखिए जो जो आपको शब्द नहीं आते हैं लिख लीजिए, क्योंकि जब आपको मतलब पता होगा तो आपको रटना ही नहीं पड़ेगा। Don't try to mug up this, try to understand it. Once you will understand, you can make the answer very clear. So my purpose is to solve such, such in a way that you people will, you people have to understand it instead of mugging it, right? तो उद्देश्य यही है कि रटे ना। तो इमोशन जो रिकलेक्ट होते हैं शांति में, द प्रोफाउंड फिलोसफी, ये बड़ी ही विख्यात फिलोसफी है वर्ड्सवर्थ की, लेकिन ये रिजेक्ट किसने करी थी? इसको रिजेक्ट किया था टी एस एलियट ने। ये याद रखिएगा, ये फिलोसफी को टी एस एलियट ने पसंद नहीं किया और रिजेक्ट कर दिया। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ है आपका, in which year did Wordsworth add his preface to the lyrical ballads? तो कौन से साल में लिरिकल बैलेड्स में प्रीफेस उन्होंने ऐड किया था? तो that was 1800। याद रखिएगा 1800 में उन्होंने पब-, रखा था प्रीफेस को, जो कि एक वैल्यूएबल प्रीफेस था, जिसमें आउटलाइन थी पोएटिकल थियरी की। ठीक है, तो यही एनलार्ज किया था, इसको थोड़ा बढ़ा दिया था 1800 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है thirteen question, let's have a look. The title of Wordsworth's first poetical volume is, जो उनकी जो पहली पोएटिकल वॉल्यूम था उसका टाइटल क्या था?
ठीक है, तो उसका जो टाइटल था that was descriptive essays, sketches, याद रखिएगा डिस्क्रिप्टिव स्केचेस। तो ये इन्होंने जो बहुत पहले की ये जो पोयम है वर्ड्सवर्थ की, ये 1793 में, याद भी रखिए 1793 में पब्लिश किया था और एक कलेक्शन में, और उस कलेक्शन का नाम था an evening walk and descriptive essays. क्या था? An evening walk and descriptive sketches had borne, मतलब उन्होंने इसको जन्म दिया, testimony to the wealth of his sensory notions. तो उनको इससे वेल्थ भी मिली, प्रख्यात, मतलब इनको यहाँ से तरक्की मिलनी शुरू हुई विलियम वर्ड्सवर्थ जी को। Question, sorry, question, question number fourteen पे चलते हैं। Let's have a look, question number fourteenth. To me the meanest flower the blows can give thought that do often lie too deep of tears for tears, who said? मेरे लिए जो सबसे कमज़ोर फ्लावर है वो भी ब्लो करता है जब वो थॉट्स देना शुरू कर दे, जो कभी-कभी हमको बहुत गहरा रुला देता है, रु-, मतलब रुला देता है। तो ये लाइनें ओड एमी, ये अगर आपको याद हो तो ये लाइनें कहाँ से ली गई हैं। अगर एग्जाम में ये पूछ लिया जाए कि ये लाइनें कहाँ से हैं तो आप प्लीज़ इस वर्क को याद रखिए, ode in intimations of immortality. क्या है ओड, एक लिख लीजिएगा, अदरवाइज ओड मेरे आपको याद आ रहा होगा, इनका वर्क है ओड इंटीमेशंस, इंटीमेशंस, ठीक है, of immoral, immortality, immortality. If I will write it here it will blink, so इसलिए देख लीजिए, मैं डिक्टेट कर रही हूँ तो आप समझ ही लीजिए। अब आपको पता है वो कह रहे हैं ये वर्क किसका है, तो yes for sure this is the work of none of above. क्यों? क्योंकि यहाँ विलियम वर्ड्सवर्थ जी का नाम ही नहीं दिया है तो नन ऑफ अबव होगा। लेकिन अगर विलियम वर्ड्सवर्थ जी का नाम दिया होता तो आप लिखते William Wordsworth will be the answer. Is that clear? Next question पे चलते हैं, question number fifteenth. Let's have a look. Question number fifteen पे चलते हैं। Lucy poems by William Wordsworth refer to. ये जो लूसी की जो पोएम्स है ये क्या दर्शाती हैं जो विलियम वर्ड्सवर्थ जी के द्वारा लिखी गई हैं? तो अगर बताया जाए तो ये पोएम फाइव पोएम्स में कंपोज्ड है। पहले मैं इसका ऑप्शन ही बता देती हूँ आपको, तो आपको समझ में आ जाएगा। फाइव पोएम्स में कंपोज्ड है तो ऑप्शन नंबर बी आएगा, a group of five lyrics by Wordsworth. अब मैं इसको थोड़ा एक्सप्लेन कर देती हूँ जिससे कि आपको ये आंसर क्लियर हो जाए और आप लिख भी लीजिएगा। जो ये लूसी पोएम्स की जो सीरीज़ है ये पांच पोएमों में कंपोज की गई थी वर्ड्सवर्थ जी के द्वारा। कब से कब तक के पीरियड में? 1798 से लेकर 1801, इस पीरियड में उन्होंने इसको पांच पोएमों में कंपोज किया।
ऑल, सबकी सब, but one were first publish, लेकिन एक ऐसी थी जो सबसे पहले पब्लिश हुई थी और वो हुई थी 1800 में। याद आ रहा? जो 1800 में हुई थी वो सेकंड एडिशन था किसका? लिरिकल बैलेड्स का। तो ये एक कोलैबोरेशन था वर्ड्सवर्थ जी का और एस टी कॉलरिज जी का। तो I hope ये आंसर अब आपको क्लियर हुआ होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number sixteenth. Let's have a look. No nightingale did ever chant more welcome notes to weary bands of traveller in some shady haunt among Arabian sands, from where these above quoted lines of Wordsworth. तो कहते हैं कि no nightingale did ever chant, कोई भी कुकू मतलब कोयल है, कोई भी कोयल यहाँ चैंट नहीं कर रही है। Did ever chant, अभी तक यहाँ किसी भी कोयल ने चैंट नहीं किया। चैंट का मतलब गाया नहीं। More welcome notes to weary bands of travellers, उनके लिए जो बहुत थके हारे ट्रैवलर्स आते हैं, उनका ग्रुप आता है। इन सम शेडी हॉन्ट, कुछ वो थके हुए रहते हैं छाया के लिए, डर डरे हुए जो अरेबियंस के सैंड्स हैं उनमें छाया लेने के लिए। तो ये जो वर्क है, ये वर्क एक्चुअली सॉलिटरी रीपर से लिया है। तब मैं आपको इसको एक्सप्लेन करती हूँ। ये सॉलिटरी रीपर से लिया गया है। ये एक रोमांटिक पोएट, मतलब वर्ड्सवर्थ जी को तो आप जानते ही हैं, वो एक रोमांटिक पोएट है। उनकी पोइट्री जो है वो हर अपनी एक पोइट्री, हर एक पोइट्री में और हर एक ट्रेट में रोमांटिसिज्म का ज़रा तड़का लगा ही देते थे, है ना। तो ये लाइंस जो है सॉलिटरी रीपर से ली गई है। ये पोयम एक लोनली लैस, एक लोनली लैस है जो रीप कर रही है on the highlands. Highland reap का मतलब होता है कटाई कर रही है, किस पे? हाईलैंड पे। Poet shows how the nature is sympathetic, कि नेचर किस तरीके से उसके ऊपर दया कर रही है, कर रहा है, मतलब नेचर कर रहा है कि वो किस तरीके से सफ़र कर रही है, उसका कितना दुख है, उसको नेचर देख रहा है। तो यहाँ नेचर उसकी केयर कर रहा है, तो वो इसीलिए कि यहाँ तो कोई भी नहीं आ रहा है, मेरे लिए कोई गीत नहीं गा रहा है, तो वो बड़ी दुखी है, तो इस सेंस में उन्होंने कहा है, राइट। तो the answer will be solitary reaper. Next question is your question number seventh. Who said the poet is a man speaking to man? किसने कहा कि पोएट तो वही आदमी होता है जो किसी दूसरे आदमी से बात करता है? तो ये जो लाइन्स है ये डिपिक्ट की गई हैं वर्ड्सवर्थ जी के द्वारा, ठीक है। तो ऑब्वियसली बात है, पहले समझ लीजिए, ये विलियम वर्ड्सवर्थ जी ही लगाइएगा आप ऑप्शन नंबर डी। और इसका मतलब है कि ये जो लाइंस हैं ये वर्ड्सवर्थ जी की हैं, जो सपोर्ट करती हैं इस व्यू पे कि पोइट अपनी जो कॉन्वर्जेशनल लैंग्वेज है, जो वो बात करता है, जो भी उसकी लैंग्वेज है बात करता है, तो वो अपनी बात को पोइट्री ढंग से करता है। यस ऑफ कोर्स, अब ऐसा तो है नहीं कि वो हमको हमसे ऐसी बात करे जैसे आप और हम कर रहे हैं। तो उनकी जो भाषा है that is totally poetry. The language, their language is poetry and we understand their language by the poetry, in the sense of poetry, ठीक है। बट <clears throat> But vulgar word should be avoided. उनका मानना था कि जो अभद्र शब्द है उनको हटा देना चाहिए। He was of this view, उनका ये मानना था। Is that clear? उनका मानना यही था कि अभद्रता नहीं होनी चाहिए शब्दों में जब आप पोइट्री लिख रहे हो। और एक चीज़ इनकी बहुत थी कि जब भी आप पोइट्री लिख रहे हो तो आपका जो पोइट्री का जो फ्लो होना चाहिए वो इतना पावरफुल होना चाहिए कि उसमें अपने आप आपके मन से थॉट्स निकलते रहें। So there should be no artificiality. कहने का मतलब है आपको कोई चीज़ दूसरी सोचने की ज़रूरत नहीं है, जो आप अपने मन में सोच रहे हो वही आपने लिख दिया। That is what the poetry is about according to William Wordsworth. But there is a very very difference between some other author, I will discuss it in the next video. ठीक है ना, जो कहते थे कि पोइट्री कभी भी स्पॉन्टेनियस नहीं होनी चाहिए, वो जॉन कीट्स थे। मैं वैसे ही बता दूं आपको, ठीक है, जब हम जॉन कीट्स को करेंगे तो आपको एक्सप्लेन करूँगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका question number eighteenth. I hope आप सभी लोगों को समझ में आ रहा होगा। इतना टाइम इसीलिए लगा रही हूँ कि आपको हर एक चीज़ को मैं समझा सकूँ, अदरवाइज़ मैं इसको बीस मिनट में भी ख़त्म कर दूँ। बट मेरा पर्पस है कि मैं हर एक चीज़ को आपको अंदर तह तक ले जाऊँ जिससे कि आप समझ सकें। पेशेंस थोड़ा रखना पड़ेगा मेरी वीडियो देखने के लिए, because थोड़ा टाइम लगाते हैं, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइनटीन्थ पे चलते हैं। Let's have a look what is the question number nineteenth. I think I have missed this one question eighteenth. पहले एटीन्थ करते हैं। The Lake District in England is associated with. Lake District जो इंग्लैंड में था वो किससे जुड़ा हुआ था, अगर आपको याद आ रहा हो तो that was William Wordsworth. William Wordsworth ji से ये जुड़ा हुआ है। कैसे? एक्चुअली आपको मैंने बार बार बता दिया, he is he was a romantic poet. ये अदर प्लेसेस में भी गए, वहाँ भी रहे, जैसे डोव डोव कॉटेज में रहे, डाउन्स एंड में रहे, ग्रेसमियर में रहे, एलन बैंक में रहे, ग्रेसमियर पार्सोनेज में रहे। लास्टली फिर वो बाद में कहाँ आ गए थे, माउंट में आ गए थे। अभी ये क्वेश्चन आगे भी आया था, ठीक है। तो वो आखिरी के समय पे वहाँ आए थे। तो इस प्रकार से जो ये लेक डिस्ट्रिक्ट है इंग्लैंड में, इस तरीके से ये संबोधित है, इतनी जगह को ही लेक डिस्ट्रिक्ट कहा गया है। Is that clear? Next question है nineteen. In which poem has Wordsworth described different moods of nature? कौन सी ऐसी पोयम है जिसमें वर्ड्सवर्थ जी ने प्रकृति के अलग अलग मूड को बताया है कि उनके भी मूड्स होते हैं, भाव, मूड्स तो आप जानते हैं ना, भाई मूड है, आज मेरा मूड ये करने का है या नहीं है, मन जिसे हम कहते हैं मन, तो प्रकृति का भी मन होता है। ये किसने, विलियम वर्ड्सवर्थ जी ने किस वर्क में बताया? तो आपको याद होगा ये उन्होंने टिंटेन एबी में बताया, lines written about the Tintern Abbey.
जहाँ पर वो डिस्क्राइब करते हैं नेचर को। ये जो पोयम है ये कंपोज है as a few miles above Tintern Abbey. जब वो दोबारा रिविजिट करते हैं बैंक, बैंक का मतलब है रिवर का किनारा, वाई, वाई रिवर है अगर आपको याद हो, W E Y E Y. During a tour, जब वो टूर लगाते हैं जुलाई थर्टीन सेवनटीन नाइन्टी एट में, इनके तीन टूर लगते हैं अगर आपको याद हो। तो जब इनका ये टूर लगता है सेवनटीन नाइन्टी एट में, तब उस समय पे ये बहुत ही पीसफुली वहाँ बैठते हैं, फिर सोचते हैं, फिर इन्हें लगता है कि भाई प्रकृति का भी मन होता है, अलग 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 मन होता है। Is that clear? Let's move on to the next question. Question number twenty पे चलते हैं। Will no one tell me what she sings? Perhaps the plaintive numbers flow for old unhappy far off things and battles long ago. कहते हैं will no one tell me what she sings, क्या मुझे कोई नहीं बताएगा ये क्या गा रही है? Perhaps the plaintive numbers flow. Actually जो यहाँ पर वर्ड है, आपको मैं बता दूं, जो वर्ड एक आया है यहाँ पर, that is your plaintive. अब प्लेंटिव किसको कहा गया है इस चीज़ को मैं आपको बता देती हूँ। एक्चुअली आपको ये तो पता है कि भाई वो किस तरीके से रीपर, जो ये एक्चुअली लिया रीपर से है, तो वो ये बताते हैं कि भाई किस तरीके से, आ, मैं आपको एक मिनट समझा दूँ इसका जो वादी स्वर कहते हैं ना, जैसे कि बहुत ही ज़्यादा दुखी होके अकेला, मतलब सैड हाई हील में बड़ा ही मतलब सैड हो, दुखी, दुखपूर्ण, हम हिंदी में उसको बोल सकते हैं दुखपूर्ण, अगर आपको थोड़ा हिंदी में प्योर बता दूँ तो वो यही बोल रहे हैं, उनका कहने का तात्पर्य यही है। Will no one tell me, क्या मुझे कोई नहीं बताएगा what she sings, वो क्या गा रही है? शायद वो कोई दुखपूर्ण बात बता रही है। For old unhappy far off things, जो बहुत पुरानी, जो नाखुश करने वाली चीज़ें हैं। एंड बैटल्स लॉन्ग एगो, और जो भी कोई बैटल, युद्ध जो बहुत पहले कभी हुआ होगा। तो समझ में आ गया। तो ये वर्क कहाँ से लिया गया है? This is from your solitary reaper. Is that clear? मैं इसको थोड़ा एक्सप्लेन कर दूं। ये बहुत ही फेमस लिरिक्स है वर्ड्सवर्थ जी का। इसमें पावर है इमेजिनेशन की, जो वो ट्रांसफॉर्म की जा रही है कॉमन में, मतलब कल्पना इतनी ज़्यादा है उसको बिल्कुल आम ज़िंदगी में उसको जोड़ा गया है, जो हमारी रोज़ दिन, दिन, दिनचर्या है उसको रिप्रेजेंट किया है और उसको एक हद तक सत्यता को बताया है हमारे जीवन की। Is that clear? I hope it's clear to everyone. Now moving on to the next question, that is your question number 21.
The surround, the sounding cataract haunted me like passion. Those lines occur in the poem. पहले तो आपको पोएम का ये मतलब पता होना चाहिए। द साउंडिंग कैटरैक्ट, अब आप वो कैटरैक्ट से मत समझ लीजिए जो मोतिया बिंदु होता है। साउंडिंग का मतलब आवाज़ हो गया। I think I am just, ये थोड़ा सा ऊपर चला जाता है, यहाँ से बताते हैं, just a minute. Yes, sounding का मतलब आवाज़ है, यहाँ पर कैटरैक्ट का मतलब होता है झरना। आपने देखा होगा ना झरना, उस झरने को कहते हैं। हॉन्टेड का मतलब होता है कोई भी चीज़ जो डरावनी हो। पैशन का मतलब होता है जुनून। अब मैं आपको इसका मतलब बताऊं, जो झरने की जो आवाज़ है वो ऐसे मुझे डरा रही है जैसे कि कोई उसका क्या हो, वो जुनून है, उस पर जुनून सवार है, वो मुझे डरा रही है। तो ये लाइन किससे ली गई है? नेचर। अगर आप नेचर को देख रहे हैं कि वाटरफॉल है और उस वाटरफॉल में वो झरने की आवाज़ से वो डर रहे हैं, भयभीत हो रहे हैं विलियम वर्ड्सवर्थ जी उसकी आवाज़ से, ठीक है, तो ये टिंटर्न एबी से लिया है क्योंकि नेचर को बहुत क्लोजली उन्होंने वहीं पर डिस्क्राइब किया है। तो टिंटर्न एबी से लिया है एंड it is, बस इतना ही है, इसको ज़्यादा तो क्या है इसमें, यही है, बस वहीं से लिया गया है, इसको ज़्यादा एक्सप्लेन करने की भी ज़रूरत नहीं है। कोटेशन है ये, वहाँ की कोटेशन ली गई है। Question number 22, Robert Southey कहते हैं कि जो रॉबर्ट साउदी है <clears throat> was succeeded by dash as poet laureate of England. तो रॉबर्ट साउदी किस सक्सीड हुए थे, किससे? विलियम वर्ड्सवर्थ जी के से। क्यों? क्योंकि इनको पहले लॉरेट का उपाधि दे दी गई थी, तो विलियम वर्ड्सवर्थ जी को इसके बाद मिली। पहले रॉबर्ट साउदी थे एज अ लॉरेट। लॉरेट तो आप जानते ही हैं भाई, कोई पुरस्कार होता है जो विख्यात, अ, बहुत ही हाई पोस्ट होती है, तो वो इनको मिली थी विलियम वर्ड्सवर्थ जी से पहले। जब इनकी मृत्यु हो गई थी उसके बाद आफ्टर his death वो किसको मिल गया था? वर्ड्सवर्थ जी को मिल गया था, ठीक है। अब ये वर्ड्सवर्थ जी को कब मिला था? कभी क्वेश्चन ऐसा भी आ जाए कि जो ये हो सकता है क्वेश्चन आगे हो भी, because it is important question as well as. तो विलियम वर्ड्सवर्थ जी को ये पोइट लॉरेट जो इंग्लैंड का चुना गया था जब साउदी जी की डेथ हो जाती है तो उनको ये अवार्ड मिला था। अगर मैं विलियम वर्ड्सवर्थ जी की बात करूँ तो 43 में, क्योंकि 43 में साउदी जी की डेथ हो जाती है, तो साउदी जी को ये अवार्ड पहले मिलता है, इनकी मृत्यु के बाद फिर ये अवार्ड किसको मिल जाता है? वर्ड्सवर्थ को मिल जाता है। Question number 23, Who wrote the autobiographical poem The Prelude? बिल्कुल आपको सोचना नहीं है वर्ड्सवर्थ, और इसको समझाने की भी ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्योंकि ऑलरेडी मैं समझा चुकी हूँ। Bliss, bliss, what it is that dawn that to be alive, but to be young was very heaven. What was the great event Wordsworth had mind while writing above lines? देखिए ये क्या कह रहे हैं। ब्लिस, ब्लिस का मतलब होता है आशीर्वाद। ये एक आशीर्वाद होता शाम के समय पे कि मैं एक जीवित हो जाऊँ। बट टू बी यंग, अगर मैं यंग हो जाऊँ तो ये मेरे लिए एक आसमान समा है, मैं आसमान में हूँ, मतलब मुझे स्वर्ग मिल जाए। तो ये ग्रेट इवेंट जो है, ये माइंड, ये माइंड है, M I N D, mind की बात कर रहा है ये, ठीक है। तो जो ये माइंड है, जब वो लिख रहे हैं इस लाइन को, तो उनके दिमाग में क्या चल रहा है? तो उनके दिमाग में ये लाइन को देख के ये चल रहा है कि उनकी शादी की बात, मतलब अगर हम बात करें तो इसका ऑप्शन बनता है his marriage. उनके दिमाग में शादी की बात चले कि मैं यंग होता, मेरी शादी होती। तो ये लाइन विलियम वर्ड्सवर्थ ने शो की है कि एक इमेज ऑफ his marriage कि भाई मेरी शादी होती। और अगर पूछ लिया जाए ये लाइन किससे ली गई है, तो ये लाइन कहाँ से ली गई है, the prelude से ली गई है। तो इसको भी याद रख लीजिए, दो क्वेश्चन बन जाते हैं। वर्ड्सवर्थ वॉज अ, बार बार आ रहा है, वर्ड्सवर्थ क्या थे बताने की ज़रूरत नहीं है। Every time I am saying he was a romantic poet. I hope it's clear to everyone. सत्तर सौ, सेवनटीन सेवेंटी से तेईस तक का इनका पीरियड था, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number twenty six. The Prelude is the work of again William Wordsworth. इसको भी दोबारा बताने की जरूरत नहीं, किसका काम है ये, विलियम वर्ड्सवर्थ जी का है। नेक्स्ट क्वेश्चन है twenty seventh, who among the following is the interpreter of nature in many moods. वही वाली बात आ गई जहाँ टिंटन एबी की बात कही उन्होंने कि नेचर का भी क्या होता है भाई, रहस्यमयी मूड होता है नेचर का भी। तो ये बात किसने कही है, ये बात भी विलियम वर्ड्सवर्थ जी ने कही है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं ट्वेंटी एट। देखिए ये मैंने आपको बता दिया इसलिए मैं बहुत जल्दी मूव कर रही हूँ, अगर मैंने समझाया ना होता तो मैं आपको एक्सप्लेन करती, but in my last video these questions have been put up in different way and I have explained it, मैंने आपको समझाया है। तो जिन्होंने नहीं देखा, जो ये नया नया देख रहे हैं इस वीडियो को, तो प्ले आप सीरियल, सीरियल, सीरियल के हिसाब से क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में देखिए, series one two and three in such a way, so it will be easier for you to understand in a very simplified way. So let's have a look. Twenty eight question क्या कहता है, the prelude of Wordsworth consist of. तो जो प्रिल्यूड है वर्ड्सवर्थ का, उसमें किस कितनी किताबें हैं उसमें, ये बी के एस जो है ना, ये बुक्स को संबोधित कर रहा है। तो इसमें आपको याद होगा फोर्टीन बुक्स को हमने डिस्कस किया था, फोर्टीन बुक्स है।
और ये जो प्रिल्यूड है, अगर मैं आपको ये भी बोल दूँ, कभी-कभी कंफ्यूज मत होना, the prelude भी आता है या growth of a poet's mind, इस भी नाम से आ सकता है, कंफ्यूज बिल्कुल मत होइए। या तो प्रिल्यूड आ जाएगा, अगर सपोज प्रिल्यूड वर्ड नहीं दिया है और आपको दिया है growth, G R O W T H, growth of a poet's mind, ये टाइटल है इसका, ठीक है ना, you can say सब टाइटल, दोनों में से कोई भी दे देगा तो चीज़ एक ही है। ये एक ऑटोबायोग्राफिकल पोयम है प्रिल्यूड, ब्लैंक वर्स में लिखी गई है, विलियम वर्ड्सवर्थ जी ने लिखी है, चौदह किताबों में है और पब्लिश हुई थी अट्ठारह सौ पचास में। तो बहुत क्वेश्चन बन गए हैं इसी से रिलेटेड। नेक्स्ट क्वेश्चन है the prelude, जो क्वेश्चन को आप थोड़ा देखते भी रहिए और समझते भी रहिए, ठीक है ना। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आता है the prelude presents the poet in quest of his, किस चीज़ की तलाश में वो ये प्रिल्यूड को ढूंढते हैं, प्रेजेंट करते हैं, रिप्रेजेंट करते हैं, दिखाते हैं, दर्शाते हैं। तो अगर हम बोलें तो ये अपने आइडेंटिटी को, अपनी पहचान को दिखा रहे हैं। कौन? विलियम वर्ड्सवर्थ जी। तो ये उनकी जो क्वेस्ट है, जो इच्छा है, वो ये है कि भाई वो अपने आप को बता रहे हैं। वो फोर्टीन किताब में लिखी है, एटीन हंड्रेड फाइव में लिखी गई थी, पब्लिश अठारह सौ पचास में भी थी, ठीक है। पोइट अपनी आइडेंटिटी को यहाँ पर दर्शा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी पे चलते हैं। Let's have a look. Wordsworth was regarded as a pantheist. The term means, अब आपको इसी टर्म की मीनिंग पूछ ली है कि इस टर्म का मतलब क्या है, पैंथीस्ट का मतलब क्या है। तो मैं आंसर बता देती हूँ, फिर उसके बाद एक्सप्लेन कर लेंगे। इसका आंसर है आपका यही, a person who believes that God exist in and is same all thing, animal, people within universe. ऐसा व्यक्ति जो ये विश्वास करे कि भगवान सब जगह है, सब चीज़ में विराजमान है, चाहे वो छोटी चीज़ें हो, एनिमल्स हो, आदमी हो, यूनिवर्स, ब्रह्मांड में सभी जगह यूनिवर्स में क्या है, भगवान विराजमान है। कहते हैं हम पढ़ते भी है ना, गॉड is everywhere, तो ये पैंथिस्ट उसको कहा गया है। तो विलियम वर्ड्सवर्थ जी भी यही मानते थे, इसीलिए इनको पैंथिस्ट रिगार्ड किया गया है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन पे चलते हैं। थर्टी वन है, which edition of lyrical ballad was first one to have the preface by Wordsworth. तो प्रीफेस मैंने आपको बोला है, बताया ही है, लिरिकल बैलेड जो है उसमें वो प्रीफेस कोलैबोरेटिव वर्क है एस टी कॉलरिज और विलियम वर्ड्सवर्थ जी का। तो पहला एडिशन जो था इस वॉल्यूम का वो तो पब्लिश हुआ था सेवनटीन नाइन्टी एट में, चार पोएम्स विद फोर पोएम्स आई थी ये एस टी कॉलरिज के साथ, और उन्नीस पोएम विलियम वर्ड्सवर्थ जी की थी। याद भी रखिएगा कि विलियम वर्ड्सवर्थ जी की कितनी थी, उन्नीस पोएम, याद रखिएगा।
19 विलियम वर्ड्सवर्थ जी की थी, ठीक है, और चार पोएम इसमें किसकी थी? एस टी कॉलरिज की। तभी हमने टोटल बताई थी ना 23, लास्ट क्लास में, लास्ट वीडियो में भी हमने डिस्कस किया है इस क्वेश्चन को, इस अलग तरीके से पूछा है, ठीक है। तो वर्ड्सवर्थ जी का जो ये सेकेंड वॉल्यूम आया जो पब्लिश हुआ 1800 में, इसमें प्रीफेस जो ऐड किया गया था वो लिरिकल बैलेड्स में किया गया था। तो किया कब क्या था, सन बताना है, तो 1800 will be the right answer, 1800। Next question है 32, who, uh, sorry, which the experience, question है, the experience in the prelude begins in the sensation and ends in, शुरुआत तो ये सेंसेशन से हो रही है, सेंस, ठीक है, इंद्रियों से हो रही है प्रिल्यूड, लेकिन ये ख़त्म किस पे हो रही है? तो ख़त्म ये विचारों पे हो रही है कि विचार विमर्श हो रहा है, क्योंकि यहाँ पर टिनटिन, अ, ये द-, सॉरी the prelude में यहाँ पर विलियम वर्ड्सवर्थ जी सोचने पे मजबूर कर रहे हैं, ठीक है, तो इसीलिए सेंसेशन से शुरुआत है और एंड किसमें है, थॉट में। तो मैं थोड़ा सा समझा दूँ, 14 बुक में ये कंपोज की गई थी, ठीक है, विलियम वर्ड्सवर्थ जी के द्वारा अठारह सौ, 1805 में, लेकिन ये पोयम पब्लिश की थी 1850 में और ये उनकी वाइफ ने करी थी जब उनकी मृत्यु हो गई थी। तो उनका जो ये एक्सपीरियंस था the prelude, वो सेंसेशन था, उनका एक सेंस था, क्योंकि वो तो भाई एस टी कॉलरिज के डेडिकेट करते हुए लिख रहे थे, लेकिन ये एंड किससे हुआ, एक थॉट से, जो कि उनकी वाइफ ने ये नाम दिया the prelude करके। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 33, देखते हैं 33 क्वेश्चन क्या है। Who succeeded Wordsworth as a poet laureate in 1850? Again this question has been put up. अब क्या है क्वेश्चन, थोड़ा ध्यान से समझिएगा। पहले तो था साउदी थे, तो साउदी के बाद कौन आए, विलियम वर्ड्सवर्थ। लेकिन अब क्वेश्चन ये पूछा जा रहा है क्योंकि विलियम वर्ड्सवर्थ जी 1850 में तो उनकी डेथ हो जाती है, तो अब 1850 के बाद ये जो पद था, किसका पद, लॉरेट का जो पद था, अब क्योंकि किसकी डेथ हो गई थी, वर्ड्सवर्थ जी की, तो अब किसको नियुक्त किया गया जाता है एज अ लॉरेट, तो he was Alfred Lord Tennyson, Alfred Lord Tennyson. अच्छा, अच्छा एक चीज़ और बता दें, जो ये पोइट लॉरेट की जो पद हुआ करती थी ये कभी भी वैकेंट नहीं रहती थी। ऐसा नहीं है कि कोई मर गया तो उसके बाद वो काफ़ी काफ़ी साल तक या कुछ समय तक वो खाली रहे, उसको रिक्त नहीं रखा जाता था, वो तुरंत भर दी जाती थी जैसे ही किसी भी लॉरेट की डेथ हो जाती थी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं 34। In the prelude Wordsworth's childhood ruminations tell us about his native. अब पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि प्रिल्यूड में वर्ड्सवर्थ का जो बचपन है, र्यूमिनेशन, र्यूमिनेशन का मतलब क्या है आपको पहले पता होना चाहिए, र्यूमिनेशन है क्या। तो र्यूमिनेशन का मतलब होता है विचारशीलता, कहते हैं ना थॉट, बचपन के जो उनके विचार थे वो क्या बताते हैं प्रिल्यूड में, तो वो बताते हैं, इसकी मैं आपको थोड़ा सा मतलब बता दूं। जो प्रिल्यूड है, जो वर्ड्सवर्थ का, मैं, अच्छा एक चीज़ और याद रखें, प्रिल्यूड को वर्ड्सवर्थ जी का मैग्नम ऑपस भी कहा जाता है। ये थोड़ा लिख लीजिए, कभी-कभी पूछ लिया जाए। जो प्रिल्यूड है, the prelude, ये विलियम वर्ड्सवर्थ जी का क्या कहलाया जाता है? Magnum, magnum opus, O P U S, ठीक है। इस वर्क को मैग्नम ऑपस माना जाता है, बड़ा ही शानदार वर्क जिसे कहते हैं, जो ऑटोबायोग्राफिकल है, सेमी, और कुम्बरलैंड जहाँ वो रहते थे इंग्लैंड में, जहाँ उनका बर्थ प्लेस था, उसके बारे में बचपन की बातों को ही याद दिलाते हैं। तो वो यही बोल रहे हैं कि जब बचपन में जब वो विचार याद कर रहे हैं तो उनकी नेटिव जगह कौन सी थी, वो कहाँ रहते थे बचपन में, तो वो रहते थे कुम्बरलैंड में रहते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, देखते हैं thirty five. Which poem was called the poem to Coleridge by Wordsworth? कौन सी पोएम ऐसी थी जिसको उन्होंने किसका नाम दे दिया था कि ये पोएम तो भाई एस टी कॉलरिज के लिए है। तो अभी मैंने जिक्र किया था that was the prelude, क्योंकि वो डेडिकेट तो इन्हीं को करना चाहते थे, लेकिन इनकी मृत्यु हो जाती है, फिर उनकी वाइफ इसको नाम रख देती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है thirty six, about which friend does Wordsworth make a reference in book four of the Prelude? दोबारा वही बात आ गई कि जो प्रिल्यूड है उसमें वर्ड्सवर्थ जी किसको याद कर रहे हैं अपने बुक फोर में। अच्छा देखो क्वेश्चन को थोड़ा घुमा भी सकते हैं वो इस तरीके से कि जो ये भी दे सकते हैं कि बुक फोर में किसको रेफ़र किया गया है the prelude में वर्ड्सवर्थ जी ने, तो वो तो आपको ये याद होना चाहिए प्रिल्यूड उन्होंने डेडिकेट ही एस टी कॉलरिज के लिए करी। लेकिन क्वेश्चन कभी दूसरे तरीके से भी पूछा जा सकता है कि ऐसी कौन सी बुक है, प्रिल्यूड का कौन सी बुक का पार्ट है जिसमें एस टी कॉलरिज को रेफर किया गया है विलियम वर्ड्सवर्थ जी के द्वारा, मतलब समर्पित करी है ये पोयम, ये वर्क, तो that is book four of the Prelude. Next question पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन पे चलते हैं। So let's have a look, thirty seven में क्या है। In ode to intimations of immortality Wordsworth sum up his philosophy of. In ode to intimations of immortality, intimation का मतलब होता है किसी चीज़ की नकल करना, इंटीमेट, ओड का मतलब है प्रार्थना, तो किसकी प्रार्थना करना, किसकी कॉपी करके प्रार्थना करना, अमरता की, कि अमर हो जाए। तो वर्ड्सवर्थ यहाँ पर इस फिलॉसफी को किस तरीके से एंड कर रहे हैं, तो वो कह रहे हैं कि कौन सी चीज़ अमर हो जाए, जो उनका रिकलेक्शन है अर्ली चाइल्डहुड का, जब वो जब बच्चे थे, जब वो अर्ली चाइल्डहुड की स्टेज में थे, उस टाइम की वो फिलॉसफी को चाहते हैं कि वो क्या रहे, हमेशा के लिए ये उनकी प्रार्थना है कि वो अमर रहे।
ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 38। Which stage of his life is Wordsworth talking about the prelude when he says, Fair seed time had my soul and I grew up, fostered like the liked alike by beauty and fear. कहते हैं कि विलियम वर्ड्सवर्थ जी बात करते हैं प्रिल्यूड में, फेयर सीड टाइम मतलब जो अच्छा वक्त था वो धीरे धीरे क्या हो गया, मेरी मतलब टाइम हैड my soul, अब धीरे धीरे वो समय चला गया है मेरी आत्मा से और मैं धीरे धीरे उसमें क्या कर रहा हूँ, ग्रू कर रहा हूँ, बड़ा हो रहा हूँ और मैं आगे बढ़ता जा रहा हूँ। अलाइक किसके, किसके अल, किससे अलग, ब्यूटी और डर से मैं अब बिल्कुल क्या हूँ, अलग हूँ। तो ये वर्क है द प्रिल्यूड का, growth of a poet's mind भी कह सकते हो। ये 14 बुक्स में डिवाइड है, ठीक है। तो वो यहाँ पर किस चीज़ को बताना चाह रहे हैं, अपने बचपन की बात को बताना चाह रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 39। 39 में देख लेते हैं। What is being described by Wordsworth in the following lines from his poem The Thorn? तो द थॉर्न जो पोयम है, इस पोयम से वो क्या दर्शाना चाहते हैं, क्या डिस्क्राइब करना चाहते हैं? Tis 3 feet long and 2 feet wide. Tis, टिस का मतलब दिस कह दो यहाँ। <clears throat> 3 फीट लॉन्ग, 3 फीट लंबा, 2 फीट वाइड। अब इसका मतलब क्या है समझ रहे? यहाँ इस थॉर्न का मतलब पहले तो समझ लो, ये जो थॉर्न है, जो इनका ये जो वर्क है the thorn, this is the work the thorn. तो ये जो थॉर्न वर्क है ये पब्लिश हुआ था 1815 में। पब्लिशिंग डेट जरूर याद रखें। If it is given composition date then you must learn that date also. तो इनकी पोयम वॉल्यूम 2 में इस चीज़ का जिक्र है, पोयम में से ही ली गई है और ये पोयम कंपोज की है विलियम वर्ड्सवर्थ जी ने। It is an infant, it is an infant मतलब कि ये तो एक छोटा बच्चा है। ग्रेव टिस 3 फीट्स मतलब अभी ये छोटा बच्चा है भाई, एक दिन इसने भी क्या है जाना है। तो इस तरीके से इन्होंने इस चीज़ को संबोधित किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टियथ क्वेश्चन, 40 क्वेश्चन है। <clears throat> Who among the following is mourned in Walt Whitman's O Captain My Captain? तो ओ कैप्टन माई कैप्टन जो वॉल्ट विटमैन जी के द्वारा लिखी गई थी, 1865 में ये वर्क आया था। तो यहाँ पर अमेरिकन प्रेसिडेंट अब्राहम लिंकन की डेथ पर कौन विलाप कर रहा है, तो आपको पता होना चाहिए। अब मैं यहाँ पर आपको वैसे बता दूँ तो वॉल्ट विटमैन विलाप कर रहे हैं, किसकी मृत्यु पे कर रहे हैं, कौन है वो captain? He is the president of America Abraham Lincoln.
नेक्स्ट क्वेश्चन है, who am, who among the following is English romantic poet? तो इस पीरियड में जो इंग्लिश रोमांटिक पोइट रहे हैं, तो इन चारों ऑप्शन में आते हैं आपके विलियम वर्ड्सवर्थ। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये नेक्स्ट क्वेश्चन रिपीट हुआ है, I think this is repeated question. Okay, so आपको आंसर पता होना चाहिए। अभी थोड़ी देर पहले ही हमने किया है कि जो, जो वाटर का जो झरना है, 42 क्वेश्चन देखो रिपीट हुआ है। The sounding cataract, मतलब जो आवाज़ है झरने की वो मुझे डरा रही है, जैसे उसके अंदर कोई जुनून है। तो वो आपको बतानी है, ये पोएम टिंटन एबी से ली गई है, जो कि विलियम वर्ड्सवर्थ जी के द्वारा लिखी गई है। Question number 43, a sense sublime, इसका जरा मतलब भी समझ लेते हैं। A sense sublime of something far more deeply interfused, ये वर्ड्स कहाँ से लिए गए हैं? ठीक है, ये पूछ रहे हैं कि इसका आंसर क्या है, ये वर्ड्स कहाँ से लिए गए हैं। तो ये वर्ड्स भी अगर आपको याद हो तो टिंटन एबी से लिए। ये सबलाइम, सबलाइम का मतलब होता है बड़ा ही इंटेलिजेंट, ज्ञानी, सेंस है, बड़ा होशियार है। ठीक है, तो समथिंग फार डीपली मतलब इस तरीके से घुला है कि देखो कि वो बिल्कुल डीप अंदर तक घुल मिल गया। तो यहाँ पर जो सेंस है नेचर का, मतलब नेचर प्रकृति इतनी ज़्यादा गहरा असर कर गई कि वो विलियम वर्ड्सवर्थ जी के पूरे खून में कह दो कि भाई भर गई है, नेचर का वो इतने ज़्यादा लविंग थे। तो ये वर्क उनका कहाँ से लिया गया है? That is from Tintern Abbey. Next question है 44, ये क्वेश्चन आपको याद आना चाहिए, when was Wordsworth laureated? ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। हमने बोला था कि जो सऊदी है, आपको बताया था कि जो सऊदी है तो वो सऊदी की जब मृत्यु होती है, ठीक है, तो सऊदी की जब मृत्यु होती है उसी टाइम पे इनको क्या रख दिया जाता है, एज अ लॉरेट रख लिया जाता है। तो अब आपको ये ध्यान होना चाहिए कि भाई सऊदी जी की मृत्यु कब होती है, वो मैंने डिस्कस किया आगे, लेकिन फिर मैं रिवाइज करा दूँ, वो होता है 1843 में। ठीक है, जब सऊदी जी की डेथ हो जाती है तब ये पोइट लॉरेट बन जाते हैं। पहले तो एक चीज़ और है, इनिशियली तो ये मना करते हैं कि मुझे ये सम्मान नहीं चाहिए, वो कहते हैं that he was too old, कि ये वो कहते हैं अब तो मैं बहुत वो हो चुका हूँ, बूढ़ा हो चुका हूँ, मुझे क्यों दे रहे हो। लेकिन फिर भी प्राइम मिनिस्टर जो रॉबर्ट पील थे उस समय, उन्होंने उनको एश्योर किया, you shall have nothing required of, आपको तो किसी चीज़ की ज़रूरत ही नहीं है। Thus he became only poet laureate to write no official verses. तो वही एक ऐसे, अ, ल-, कहते हैं लॉरेट पोइट रहे जिनको कोई ऑफिशियल, अ, वर्सेस लिखने की कोई ज़रूरत ही नहीं पड़ी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है 45, Who considered Wordsworth as a high priest of nature? किसने माना कि जो वर्ड्सवर्थ है उनके अंदर एक बहुत ज़्यादा आध्यात्मिकता है, मतलब प्रीस्ट, प्रीस्ट का मतलब है सेवक है, किसके? नेचर के, भक्ति है उनके अंदर नेचर के प्रति। तो ये कथन, ये बात किसने कही थी? ये कही थी थॉमस डी क्विंसी ने। इनका पूरा नाम था Thomas, T H O M A S, Thomas de Quincey. ये बोलते थे, इन्होंने बोला था। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी सिक्स क्वेश्चन पे चलते हैं। वर्ड्सवर्थ फोर्टी, ये क्वेश्चन देख लीजिए आप, फोर्टी सिक्स क्वेश्चन है। वर्ड्सवर्थ, ठीक है, comes out of the mood of despondency, मतलब वर्ड्सवर्थ किससे आ रहे हैं? डेस्पोडेंसी से आ रहे हैं, उस मूड में आ रहे हैं, ठीक है। एंड, uh, तो आ किस, किस उसमें रहे हैं, किस पोएम में आ रहे हैं? Resolution and independence. By interacting with, किसके साथ वो बात कर रहे हैं यहाँ पर, किससे बात कर रहे हैं वो? तो ये पूछा गया कि इस पोएम में वो किससे बात कर रहे हैं, तो वो करते हैं, मैं आपको पहले आंसर बता देती हूँ, उसके बाद मैं इसको एक्सप्लेन करूँगी। तो वो यहाँ पर लीच गैदरर से बात कर रहे हैं। अब मैं आपको समझाऊँ, लीच मैंने कल भी बताया था कि लीच गैदरर, लीच तो आप सभी लोग जानते हैं, एक, अ, you know, एक मॉलस्क टाइप की फैमिली है, उसमें वो कीड़े मकोड़े से होते हैं, उनको बेच के वो अपना जीवन यापन करता है। तो ये जो पोयम है रेजोल्यूशन एंड इंडिपेंडेंस, ये अगर हम पोयम की बात करें रेजोल्यूशन एंड इंडिपेंडेंस की, तो ये वर्ड्सवर्थ की एक्चुअल एनकाउंटर है लीच गैदर करने वालों से, जो थर्टीएथ अक्टूबर 1800 में अपने गांव डोव कॉटेज ग्रेसमियर में जब रह रहे थे तो उनकी मुलाकात उनसे होती है। हाउएवर ये जो पोयम है ये तब तक नहीं लिखी गई थी, मई 1802 तक ये नहीं लिखी गई थी, जब तक कि वर्ड्सवर्थ जी ने इसको एक्सपीरियंस नहीं किया, अनुभव नहीं किया। जब उन्होंने ये पोयम को डिस्क्राइब तब किया उन्होंने पोयम में जब वो जा रहे थे ऑन अ बार्टन फेल, मतलब एक उन्हीं के घर के आसपास, तो it was during the walk, जब वो वॉक कर रहे थे तब उनको ये ट्रैंक्विलिटी, वो जो इमोशन वाली बात आती है ना कि उनके अंदर एक इमोशन जागा, ठीक है, ट्रैंक्विलिटी का, है ना, मैंने आपको बताया था, जो जुड़ा उनका इमोशन जुड़ा उनके लिए, तो वो लीच गैदरर को देख के उनके मन में एक विचार आया। And he had met two years earlier, और वो उनसे दो साल पहले मिले थे, और उन्होंने उस एक्सपीरियंस को इसमें शो किया है कि कैसे उनकी दिनचर्या है, कैसा वो काम करते हैं। I hope this is clear to everyone. Question number seventy forty seven भी दोबारा रिपीट हुआ है। The solitary reaper is a ballad, I have already explained it, ठीक है, so no need to explain every time as already it is been explain in the last last question. Next question है who is, forty eight question पे चलते हैं हम। Let's have a look. Forty eight question है आपका, Who is known as the poet of lakes? अब देखो पोइट ऑफ लेक्स आता है एग्जाम में, पूछा भी जाता है। तो ये पोइट ऑफ लेक्स यहाँ पर विलियम वर्ड्सवर्थ जी को कहेंगे क्योंकि इनका एक ग्रुप था। तो आप यहाँ पर लिखेंगे विलियम वर्ड्सवर्थ जी को क्या कहा जाता है, पोइट ऑफ लेक्स कहा जाता है। एक्चुअली जो ये लेक पोइट्स है ये एक ग्रुप था इंग्लिश पोइट्स का, मतलब बहुत सारे इंग्लिश पोइट्स थे, उनका एक ग्रुप था जहाँ ये लोग रहते थे। एक लेक डिस्ट्रिक्ट था इंग्लैंड में, that was in UK, ठीक है, नाइनटीन सेंचुरी में। और ये जो ग्रुप था ये दे फॉलोड, इनका कोई भी एक सिंगल स्कूल नहीं था जहाँ ये थियोरेटिकल लिटरेरी प्रैक्टिस कर सकें। तो इनको नाम दे दिया गया था एक यूनिफॉर्मली डिस्पैरेज, मतलब इनको रिव्यू किया गया था कि भाई इनको कंसिडर कर लो कि ये एक रोमांटिक मूवमेंट की शुरुआत कर रहे हैं और तो इनका एक ग्रुप है, इसीलिए इसको लेक पॉइंट, उस लेक के ही अगल बगल इनके घर थे तो इसलिए इसको लेक पॉइंट्स कह दिया गया था। नेक्स्ट है, how many parts are there in the prelude. अगर बात करी जाए तो प्रिल्यूड में कितने हिस्से हैं, कितने पार्ट्स हैं, तो इसमें है चौदह पार्ट। मैं एक एक पार्ट आपको बोल रही हूँ, चाहे तो आप लिख लीजिए, आपको याद भी रहेगा और या रटने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो चौदह पार्ट्स कौन-कौन से थे? पहला introduction, school time continued, residence at Cambridge, summer vacation, books, Cambridge and the Alps, residence in London, retrospect, love of nature leading to love of man, this is eighth. Ninth, residence in France. Tenth, residence in France continued. Again in eleventh, residence in France continued. Twelfth, imagination and taste, how impaired and restored. Then comes 13, again imagination and taste, how impaired and restored continued, and then it came in the end conclusion. तो ये चौदह हिस्से थे जिसमें ये प्रिल्यूड को लिखा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, and this is the last question we are discussing right now. तो इस क्वेश्चन में ये बोला जाता है, क्वेश्चन ये है, इन विच वर्ड्सवर्थ प्रिल्यूड, मतलब वर्ड्सवर्थ जी के प्रिल्यूड में कौन से वर्क, मतलब, अ, वर्क में प्रिल्यूड के द बॉय ऑफ, जो ये द बॉय ऑफ विनेंडर है, ये किससे अफेक्टेड है? तो जो प्रिल्यूड है वर्ड्सवर्थ जी का, उसमें जो ये बॉय लड़का है ये किससे अफेक्टेड है, किससे ग्रसित है? तो इसका आंसर है म्यूटनेस, वो बोल नहीं पाता है, चुप्पी रखता है, ठीक है। तो boy of Wilderness is affected by muteness, mute हो जाना, ठीक है। This is the right answer. I hope आप सभी लोगों को ये वीडियो समझ में आई होगी। आज के नेक्स्ट फिफ्टी क्वेश्चंस भी आपको समझ में आ गए होंगे। तो विलियम वर्ड्सवर्थ जी पे हमने जितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बन सकते थे, we have already done it.
I will bring next series regarding the next author, literature पे ही लाएंगे पहले। एंड I hope आप सभी लोगों को ये समझ में आ रहा होगा। अपने राय ज़रूर दीजिए, फीडबैक दीजिए। देखिए कई लोगों को डाउट होता है तो एक बार आप वीडियो को बहुत ढंग से देखिए, मैं एक एक चीज़ को एक्सप्लेन कर रही हूँ, लेकिन फिर भी अगर आपको समझ में नहीं आया then yes of course you shall comment me, I will make your doubts clear. अच्छा, एक चीज़ मैं और बताना चाहती हूँ। I got the message and the comment from you people, most of the people were asking me that they want the video related to synonyms and antonyms. I mean to say vocab. देखिए वोकैब की कोई एक स्पेशल क्लास तो होती नहीं है, आप भी जानते हैं कि एक दिन में वोकैबुलरी कंप्लीट नहीं होती। <clears throat> What I, what I can do for you is that मैं आप लोगों के लिए कुछ वीडियो ले आऊँगी जिसमें जो मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चंस पूछे जाते हैं regarding your synonyms and antonyms. जो सिनोनिम है एंटोनिम है that is actually your vocab, क्योंकि वोकैब वही पूछी जाएगी कि इसका मतलब क्या है, इसका उल्टा अर्थ क्या है, ठीक है ना। तो I will bring it. थोड़ा सा मैं सोच रही हूँ थोड़ा सीरीज़ को हम आधे आधे आगे तक कर लें, क्योंकि हम सीरीज़ को ब्रेक नहीं कर सकते। सीरीज़ हमारी लगातार चलेगी, प्रतिदिन चलेगी, पचास क्वेश्चनों की सीरीज़ चलेगी और बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चंस हैं which we are going to do it. तो मेरी सबसे ही विनती है, अब टाइम लिमिटेड है, तो जितना ज़्यादा हो सके आप डिसाइड कर लीजिए और वीडियोस को बिल्कुल जब आप देख रहे हो तो ये डेड श्योर कर लीजिए कि you are ready with your pen and notebook along with the video, so that you can get the explanation of one question and with most of the questions inside that one question. So you will get more questions rather than one question. मतलब एक क्वेश्चन से आपको और भी क्वेश्चन बन के संभावना बनेगी कि आप और भी क्वेश्चंस कर सकें। So it is not limited to 50 questions, it could be more than that also, right? मेरे हिसाब से सभी को समझ में आ रहा होगा मैं क्या कहना चाह रही हूँ। और जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड मेक अपने तरफ से आप भी ये इनिशिएटिव लीजिए। देखो ज्ञान एक ऐसी चीज़ है जो ये चलती रहनी चाहिए। जितना इसको आप you know रोक के रखोगे उतना ये ख़त्म हो जाता है। जितना आप इसको सर्कुलेट करोगे that much it will grow. So make it from your own side also that initiative आप लीजिए कि जितने आपके लोग आपके संपर्क में हैं, जिसको ज़रूरत है, तो प्लीज़ मेक it sure कि आप उनको ये वीडियोस प्रोवाइड कीजिए in the sense by making them to share my link. और इससे आप चैनल तो ग्रो जो करेगा करेगा, but they will get the authentic material before their exam as well as. So not taking your much time, मैं वाइंड अप कर रही हूँ क्लास को, वीडियो को, और नेक्स्ट सीरीज में मिलते हैं in the next class. So I will give you all the best and good luck for your preparations. Till then, bye, take care.